हाई फ्रेंट्स वेल्कम टू आर्या केरियर अकेडमी आज हम लोग सीचेसल 22 मार्च का सिफ्थर्ट का पेपर डिसकस करेंगे और अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब और शेयर कर लिजिए और बेल आइकन दवाना नहीं बोलिए तक कोई भी नया नोटिफिकेशन या अपडेट हो तो आपको मिलता रहे चलिए कोस्टन देखते हैं पहला कोस्टन आया है कि बंगलादेश का नेशनल टेमपल कौन है तो देखिए धकेश्वरी टेमपल है अब नेक्स्ट के लिए देख लिए कि न लोक्टकषिल मनीपूर में है पहले, देखिए ये मनीपूर में है, नेक्स्ट देखते हैं कवस्टन, मुंबई lifetime achievement award किसको दिया गया है तो डोक्टर वी संता राम, live achievement award इनको दिया गया, वी संता राम को एक लाक उर्पया का दिया गया है चलिए, देखिए नेक्स्ट ये question exact पता नहीं चला है, मगर इसके बारे में आप लोग देख लिजे, क्योंकि ये जब बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, एक्चुल में woman empowerment के लिए लाया गया था, ये हरियाना में लॉंच किया गया था, हरियाना में इसका opening गवा था, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ चले next question देखते हैं, anti-defection law पुछा गया, ये बार बार पुछा जा रहा है, ये SSC में दो से तीन बार भी तक पुछा जा चुका है, तो anti-defection law जो होता है, वो 52 amendment 95 का होता है, और 10 schedules में है anti-defection law, तो anti-defection law से अरधारित पीछे भी question आ चुका है, और इसका पूरा detail हम पी free country में भूटान का नंबर आता है, क्योंकि ये क्या है न, कि हिमालिया के बीच में बसा हुआ है, इसलिए ये carbon free country माना जाता है, ये 2016 का news है, मतलब current affair 2016 के अनुसार ये भूटान एंसर होगा इसका, देखिए, सिच्छा साथी योजना, सिच्छा साथी योजना, ये किसले, य पढ़ावत्री करने के लिए ये किया गया था, तो ये जो छोटा छोटा इंडस्ट्री सवे उसको help करने के लिए ये साथी योजना जो है, इसको लाया गया था, ठीक है, तो याद रखिए साथी योजना, साथी योजना जो है, ये 2017 में भी current का question है, एक numerical से question है, time दे दिया है, velocity दे दिया है, तो displacement पुछा है, ये first shift wave question पुछाता, तो s बराबर ut plus half a t square, तो देखिए, यहाँ पर देखिए, u क्या हो गया, 5 हो गया, अब देखिए, ये आपको पता है कि acceleration बराबर change in velocity by time, तो यहाँ से आपको change in velocity पता चल जाएगा, 5 by 1, तो acceleration क्या हो गया, 5, ठीक है पता है, तो यहाँ से displacement आप निकाल सकते हैं, चले next question देखते हैं, which of the following is not a metal, तो देखिए, इसमें चार option हो था, दो option मुझे नहीं पता है, मगर इस type का question पूछा जा रहा है, मुझे दो ही option मिला है, तो आप अगर इस question को जानते हैं, तो please comment section में लिखना ना बोलिए, ये द देखिए, President elected through, तो President जो elect होते हैं, वो Electoral College के द्वारा elect होते हैं, इसमें 538 Electoral होते हैं, जैसे देखिए, राजसभा के जितने मेंबर हैं, लोकसभा के जितने मेंबर हैं, और National Assembly के, मतब कि State Legislative Assembly के जितने मेंबर हैं, ये तीनों मिलकर Electoral College के द्वारा चुनते हैं अपने President को voting होता है, उस Electoral College को दार, उसके द्वारा ये President को select किया जाता है, ठीक है, which of the following is not in a group, अब देखिए, ये question ये भी periodic table का है, जिससे आप लोग को पता होगा, ये example है, जिससे आपको पता होगा कि फॉलरीन, कॉलरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सारे एक group के element है, तो उसी तरह इसमें क्या किया गया है, कि चार element का नाम दे दिया गया है, और पूछा गया है, कि ये कौन सा element इस group का नहीं है, तो आप क्या किजिए, कि ये example, ये question नहीं आया था, ये example हम दखाएं, कि फॉलरीन, कॉलरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सारे एक ही group के हैं, जिसका electro negativity सबसे ज predictable से दो question आ गया, देखे, एक English से पुछा गया है, under a cloud, तो under a cloud का मतलब होता है, suspicious, ठीक है, jubiland का synonyms पुछा गया है, तो overjoy, joyful, exultant, तो ये देख लिजेगा, इसका भी jubiland का क्या है, ये synonyms पुछा गया, spelling पुछा गया है, maintenance का, चलिए, thank you for watching, subscribe and share my channel.